कोरोना के कहर के बाद देपालपूर शेत्र में डेंगू का प्रगूप बढ़ता ही जा रहा है। शेत्र के अस्पतालों में लगातार डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ रही है। देपालपूर में डेंगू के मरीज लगातार सामने आ रहे हैं ऐसे में अब अस्पतालों में भी मरीजों की संख्या में इजाफा होता दिखाई दे रहा है बीते दिन सहित अब प्रति दिन ग्रामिट शेत्रों में डेंगू के मरीज सामने आ रहे हैं वहीं स्वास्त विभा अगर दिखाई देते हैं तो तुरंत किसी अच्छे डॉक्टर से संपर करें और इलाज करवाएं लुक्टर में देखा जा रहा है पेशिंट्ट्व भी बिमार जादा लग रहा है फीवर उनको उतर नेरा है जर्द बना हुआ है लेकलिट की संख्या कंड़ हो रही है किसी को प्लेटवेट ट्रांस्वीजन की रिक्वायरमेंट भी पढ़ रही है बेसिकली डेंगू से बच करें मच्छोरों से बचे यही उसका एक मात्रा हुपचार है आज दिनांख में साथ के सेक्टिव हुए है जो की पॉजिटिव है ना डेंगू पॉजिटिव आये हैं जिनका इलाज प्राइवेट हस्पिटल में चल रहा है मेरी लोगों से यही अपील है कि लोग अपने घरो पर फुल कपड़े पहने के रहें जैसे मोजे पहने के रहें घर में रहते हैं अंधिर वाले डार्क कमरे में बेठना कम करें लोगों से मैं यह अपील करना चाहता हूँ कि अभी अपने घर में जैसे च्छतों पे जाएं और उहां पे जो पानी भरा हुआ है उन चीजों को को फूरी तरह से खाली कर दे हैं जचेशे खुले के घर में गारी मिक टाम है उसकिया और अपी रख दिया है उसमें पानी होने के करान मस्चछ देंगु का रहता है और उसके करान आपको देंगु हो सकता है उब अभी अपने चार-पांच दिन में काफी जादा प्रकोब देखने मारा है कि अधिकतर गाओं में 6-7 गाओं केस सड़नली बढ़ गए हैं तो मेरी लोगों से अपील है कि आप अपने बच्चों का विध्यान रखे और अपना स्वयाम का विध्यान रखे क्योंकि कोरोना के साथ साथ अभी डबल मार अपने देंगो की है और दोनों चीज एक साथ होना अपने लिए बहुत चिंता जनक विसे है और इसमें आपके साथ अपना देपालपुर स्वास्तिवा की पूली टीम लगी हुई है आपका भी सोयोग हमें बराबर मिलता रहेगा तो अपने इस बीमारी से भी बहुत चली बाहर निकल आएंगे